जुमे की नमाज को लेकर पुलिस ने किया पैदल मार्च। खबर बरेली से संभल विवाद के बाद जुमे की नमाज को लेकर पुलिस रही मुस्तैद और संवेदनशील क्षेत्र में किया पैदल मार्च। उत्तर प्रदेश के संभल में 24 नवंबर को बवाल हो गया था। संभल बवाल के बाद जुमे की नमाज के दौरान प्रदर्शन की आशंका को देखते हुए जनपद में पुलिस प्रशासन हाई अलर्ट पर रहा। जुमे की नमाज शांतिपूर्ण ढंग से कराने के लिए पुलिस मुस्तैद दिखी। इधर इस प्रकरण में सुप्रीम कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को आदेश दिया है कि जब तक संभल जामा मस्जिद की शाही ईदगाह कमेटी हाईकोर्ट नहीं जाती तब तक मामले को आगे न बढ़ाया जाए।